amritarishta एक आयुर्वेदिक औषधि है जो द्रव्य के रूप में उपस्थित होती है। दोस्तों इस औषधि में की इंग्रेडिएंट होता है गिलोय, जिसे अमृता भी कहा जाता है। इसी कारण दोस्तों इस औषधि को amritarishta के नाम से जाना जाता है। आजकल के दोस्तों खान पान में फास्ट फूड जैसे खाने जुड़ने के कारण ये सिर्फ जीभ का स्वाद ही बनकर रह गया है। फास्ट फूड और दोस्तों और गलत तरीके के खान पान के कारण व्यक्ति की रोग प्रतिरोधक क्षमता कमज़ोर होती जा रही है, जिसके कारण आसानी से और जल्दी ही दोस्तों कोई भी व्यक्ति किसी भी बुखार या अन्य बीमारियों से घिर जाता है। amritarishta का उपयोग करने वाले दोस्तों लोगों को किसी भी तरह के बुखार से छुटकारा ही नहीं मिलता, बल्कि बुखार आने के बाद शरीर में जो भी नुकसान हुआ होता है दोस्तों यह उसकी भरपाई भी कर देता है। दोस्तों एक ऐसा सिरप है जिसमें कई जड़ी बूटियाँ हैं जो बुखार को आने से रोकता है, साथ ही साथ में हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है और ठंड और खांसी से भी बचाव करता है। दोस्तों इसके सिर्फ इतने ही लाभ नहीं हैं, इसके और भी कई सारे लाभ हैं। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं कि amritarishta के और क्या-क्या लाभ हैं तो हमारे इस वीडियो में दोस्तों हमारे साथ अंत तक ज़रूर बने रहें। नमस्कार दोस्तों और स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Knowledge Sathi पर। दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात करें कि इसमें कौन-कौन सी औषधियों को मिलाया जाता है और किस तरह से दोस्तों इसे बनाया जाता है, तो amritarishta में दोस्तों हमें गिलोय, नीम, गोरखमुंडी, धात के फूल, सफ़ेद जीरा, पित्त पापड़ा, सप्तपर्णी, त्रिकुट, नाग केसर, नागरमोथा, कुटकी, अतीस, इंद्रजौ, गुड़, दशमूल, काली मिर्च और सौंठ जैसी दोस्तों कई सारी जड़ी बूटियां और इंग्रेडिएंट देखने को मिलते हैं। अब इसे बनाने का तरीका भी दोस्तों बहुत सरल होता है। इसे बनाने में दोस्तों इन सभी औषधियों का प्रयोग होता है जो कि आसानी से हमें मिल भी जाती हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले दोस्तों हमें गिलोय और दशमूल के हल्के मोटे टुकड़ों को कूट लेना होता है। इसे कूटने के बाद किसी बर्तन में पानी लेकर दोस्तों हमें इसका काढ़ा बनाना होता है। काढ़ा दोस्तों तब तक पूरी तरह से तैयार नहीं होता जब तक कि उसका पानी एक चौथाई ना रह जाए। एक चौथाई पानी दोस्तों जब ठंडा हो जाए उसके बाद दोस्तों किसी मिट्टी या चीनी के बर्तन में इसको हमें डाल देना होता है और बाकी बची हुई जड़ी बूटियों को अच्छे से कूट और पीस कर इसमें डाल देना होता है। सारी जड़ी बूटियाँ डालने के बाद दोस्तों इसे अच्छे से बंद करके हमें रख देना होता है, जिससे कि ये वायु के संपर्क में ना आ सके। इसके अलावा दोस्तों इसे ऐसी जगह पर आपको अगले तीस दिनों तक रख देना है जहां पर धूप ना हो। तीस दिनों के बाद दोस्तों ये सभी बीमारियों को दूर करने के लिए तैयार हो जाता है और आप इसका सेवन कर सकते हैं। अब इसके फ़ायदे क्या-क्या होते हैं तो दोस्तों amritarishta एक ऐसी औषधि है जो बीमारियों और शरीर में सभी समस्याओं को ख़त्म तो करती ही है, इसके अलावा दोस्तों ये हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाने का काम करती है। तो दोस्तों amritarishta के उपयोग में मौसम में बदलाव आने के कारण जो सर्दी बुखार और खांसी होती है उससे व्यक्ति को दोस्तों छुटकारा मिल जाता है। फिर चाहे कैसा भी मौसम हो, लोग दोस्तों बिना डरे इसका सेवन कर सकते हैं और इसके लाभ भी मिलते हैं। ऐसे ही दोस्तों पेट से जुड़ी समस्याओं में भी इसका फ़ायदा बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। दोस्तों ये किसी भी व्यक्ति के पेट में हो रही अपच की समस्या को ठीक करने का काम करता है। इसके अलावा अगर किसी व्यक्ति को भूख लगने या भूख कम लगने की समस्या है तो दोस्तों वो भी amritarishta का प्रयोग कर सकते हैं, जो कि समस्या से छुटकारा दिलाता है।
दोस्तों किसी भी तरीके की एसिडिटी को ये दूर करता है। पेट में अगर अग्नि मंद पड़ गई है तो उसको तेज करने का काम करता है, जिससे आपको भूख लगती है और दोस्तों आपकी पेट से जुड़ी समस्याएं भी दूर रहती हैं। वहीं दोस्तों ये खून की कमी को भी दूर करने का काम करता है। खून की कमी दोस्तों यानी कि एनीमिया, जिसके चलते और भी कई सारी बीमारियां दोस्तों हमें शरीर में देखने को मिलती हैं। तो दोस्तों अगर आप अमृता लेते हैं तो इससे खून की कमी शरीर में दूर होती है। इसके अलावा ये खून को साफ करने का काम भी करती है और रक्त का स्राव करने वाले हार्मोन्स में वृद्धि भी करती है। महिलाओं में दोस्तों इसका प्रयोग बहुत ज़्यादा किया जाता है। स्पेशली दोस्तों अगर हम बात करें मासिक धर्म के समय या बहुत ज़्यादा स्राव के समय या कोई चोट लगने के कारण अगर खून बहुत ज़्यादा बह गया हो तो व्यक्ति को दोस्तों amritarishta का सेवन ज़रूर करना चाहिए। वहीं लीवर से जुड़ी समस्याओं में भी दोस्तों इसका प्रयोग किया जाता है। amritarishta के उपयोग से दोस्तों लीवर को एक नई ऊर्जा मिलती है, जिसके चलते व्यक्ति में नई स्फूर्ति बनी रहती है। साथ ही साथ में ये अस्त व्यस्त पाचन तंत्र को भी स्वस्थ कर देती है। इसके अलावा लीवर की वृद्धि रोकने में भी दोस्तों इसका फ़ायदा बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। महिलाओं में दोस्तों इसका प्रयोग बहुत ज़्यादा किया जाता है। अगर हम बात करें प्रसूति ज्वर यानी कि मैटरनल फीवर में, तो दोस्तों जब एक गर्भवती महिला नवजात शिशु को जन्म देती है तो उसके शरीर में बहुत ज़्यादा कमज़ोरी बनी रहती है। ऐसे समय में दोस्तों अगर प्रसूता की सही तरीके से देखभाल और खान पान पर ध्यान ना दिया जाए तो महिला ज्वर से पीड़ित हो जाती है। इस ज्वर को दोस्तों प्रसूति ज्वर कहा जाता है। इस बुखार में दोस्तों amritarishta के सेवन से शरीर के तापमान में कमी आती है और प्रसूति महिला को आराम मिलता है। साथ ही साथ में ये कमज़ोरी को दूर भी करने का काम करती है। सबसे ज़्यादा दोस्तों इसका प्रयोग किया जाता है मलेरिया और टाइफाइड जैसे बुखार को ठीक करने के लिए। अब दोस्तों चाहे वह मलेरिया हो या फिर टाइफाइड हो, जिसके चलते किसी भी तरीके की अगर कमज़ोरी आपको आई है तो दोस्तों उसे ये जड़ से ठीक करने का काम करता है। इसके अलावा विषम ज्वर में, शीत ज्वर में यानी कि कोल्ड फीवर में भी दोस्तों इसका प्रयोग किया जाता है। अब सवाल उठता है कि दोस्तों इसका सेवन आप कैसे कर सकते हैं, तो दोस्तों 10 से 20 मिलीलीटर आप इसका सेवन दिन में दो बार कर सकते हैं खाना खाने के बाद, और उतने ही पानी में दोस्तों आपको प्रयोग करना है। मान लीजिए अगर आप 10 एम एल दोस्तों इसका यूज़ कर रहे हैं 10 मिलीलीटर, तो 10 मिलीलीटर ही आपको इसके पानी भी लेना चाहिए इसके साथ। अंत में दोस्तों सवाल उठता है कि आप क्या इसे ख़रीद सकते हैं, तो बिल्कुल दोस्तों आप इसे ख़रीद सकते हैं। बहुत सारी कंपनियां दोस्तों इसे बनाकर बेचती हैं, जैसे कि पतंजलि, डाबर, झंडू, वैद्यनाथ, धूता पापेश्वर, बेसिक, केरला, कोटक्कल। तो इस तरह की दोस्तों कई सारी कंपनियां amritarishta को बनाकर बेचती हैं, तो बाज़ार से आसानी से दोस्तों आप इसे ख़रीद कर इसका प्रयोग करना शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आशा करते हैं कि आपको हमारा आज का ये वीडियो ज्ञानवर्धक लगा होगा। ऐसे ही और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल Knowledge Sathi को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद।